अमश्कार आप देख रहे हैं IBC 24 मैं हूँ आप सभी के साथ रचना लितेश और मैं हूँ आपके साथ अकांगशा पांडे MPCG 2020 में आप सभी का स्वागत है दिनबर की मदप्रदेश शतीजकर की तमाम बड़ी खबरों के से अपडेट हम आपको इस एक बुलिटन से कराते हैं और इस बुलिटन की शिरुवात करेंगे कॉंग्रिस वधायक डॉक्टर विने जैस्वाल के बड़े बयान के साथ आपको नमस्कार मैं हूँ राजेश राज और ABC24 में आपको बहुत स्वागत है कॉंग्रिस की विधायक है डॉक्टर विने जैस्वाल जी और इन्होंने आज बड़ा खुलासा किया बलकि बहुत संगीन बहुत बड़ा आरोप लगाया और आरोप ये है कि BJP के पुर्व विधायक डॉक्टर शाम बिहारी जैस्वाल ने सौ एकर जमीन का फरजिवाड़ा किया चुनाव से पहले क्या धमाका के हैं देगे चुनाव के पहले तो और बड़े धमाके होंगे अभी तो इन्होंने गरीब आदिवासियों के ट्रैबल के खासकर के राश्टपत्ति की जो सरक्ष करंटर पर्टी के निताओं की चल्क्षिर में किया पति और पतनी के नाम से सौँ एकर की जमीन है प्रॉपर्टियन के लाम से जो मनेंकर गों इदान सिब्कार सरकार तो आपकी है और चुकिए आपने सीम से शिकायत किया है तो माने कि ये सरकार रहते हैं ये जो कारेकाल आपका चारपांस महीनोबाद में ही पूरा हो रहा है उसके पहले ही इस तब मामलों की जांच हो जाएगी और दूद का दूद पाद निसीत रूप से मैं तो जालनी रस्थी कंड़ी मैंने बोला है तो आकरा कहा जाएगा चलिए हम भी इंतिजार करते हैं कि आकरा सामने आए लेकिन एक बहुत गंभीर और बड़ा आरोप कॉंग्रेस के विधायक विन्यजास्वाल जी ने लगाया है कैमरा पसंद किशोर के साथ राजिश राज लेकर कमलात ने आज बहुत बड़ा बयान दिया पूरवसीयम कमलात ने कहा कि अफसरों को बदलना जरूरी हो गया था क्योंकि हमारे सामने सिस्टम को बदलने की चनौती थी क्या कुछ रोने का सुनवाते हैं आपको इसाथ गर के सीम उपेश बगेल ले भाषपा के प्रदेश प्रभारी ओं माथूर पर हमला बोला उन्होंने तन्जुकस्ति उवे कहा है कि माथूर ने रमान सिंग को नेपथे में दखेल दिया उन्हें इस तरह का अपमाल नहीं करना चाहिए था वही मुख्य मंत्रे ने ये भी कहा कि भाजपा के पास 36 गर में कोई चहरा नहीं है कॉम माथूर जी अपनी चिंता करें कितने प्रभारी बता चुके अब अपनी इज़्यत बचाने में लगें देखें अब रमान सिंग के कहीं सोचल मीडियम के आई नहीं रहा है कॉम माथूर जी इतना निया न करें रमान सिंगी को पर ये उसी तो नहीं है कॉई कॉंग्रेस की राजसबा सांसित रंजीता रंजन के 500 रुपे में सिलिंडर देने वाले बयान पर अब सियाशत सुरू हो गई है बुदवार कुद दुर्गे के एक कार्वक्रम में रंजीता रंजन ने 36 कर में 500 रुपे में सिलिंडर देने की बात कही थी जिसको लेकर अब बीजेपी विधायक रंजना साहू ने उन्हें चनौती दी है और सवाल पुछे के रंजीता रंजन बताएं कि ग्रामीर इलाकों में चार सिलिंडर मुफ्त देने के बादे का क्या हुआ पॉंग्रेस अपनी हरकतों से बाज नहीं आ रही है जूट पर जूट बोला है ये उनके वेवहार में शामिल हो गया आज जिसबा साहसा तरंजी तरंजन जी आती है और यहां की महलाओं से वादा करती ही कि 500 रुपे में सिलिंडर दिया जाएगा आपने अपना घूशने पत्र में इस पश्ट किया कि महतारी सम्मान यूजना के तहर हमारी सभी बहनों को 500 रुपे दिया जाएगा आपने दिया क्या हमारी बहनों से फिर से आपने वादे कि कि ग्रामिल परिवेश में मुफ्त में चार सिलेंडर प्रतिवर्श दिया जाएगा आपने दिया क्या मैं 36 गण की बेटी रंजना साहू बिहार की उस बेटी रंजित रंजस जी से पूछना चाहती हूँ कि किन किन बहनों को आपने मुफ्त में सिलेंडर दिया उसे इस पश्ट करिये इदर भुपाल कॉंग्रेस का राले में मंद्रप्रदीश कॉंग्रेस नगर ग्राम रक्षा समीती के प्रांति सम्मेलन का आयजन किया गया जहां पर कमलात शामिल हुए आपको बता दें कि कमलनात ने कहा है कि आज मध्यप्रदीश में गाउं से लेकर मंत्राले तक भष्टाचार है 18 साल बाल शिवराद सरकार से को बहने याद आ रही है वह किसान याद आ रहे है वह शिवराद से ने याद का खेना है कि सरकार बनने पर कॉंग्रेस अपने सभी वादे पूरे करेगे तो कि बहुत बड़ी खबर आपको बता दे 36 कर में पटवारियों के हर्टाल आखिकार स्थगित कर दी गई है सियम्बुपेश बगेल से अब पटवारी संग मुलाकात करेगा पटवारी संग के अध्यक्ष फागबत कश्यप का ये बयान है जुनिता की समस्या को देखते हुए उन्होंने अपनी हर्टाल स्थगित की है तो 25 दिनों से भी जादा वक्त गुजर चुका था 36 करके पटवारी लगातार हर्टाल कर रहे थे कई सूत्रिय मांगों के साथ और इसी भी सियम्बुपेश बगेल ने भी यहाँ पर तल्ख रवया अपनाया और उसके बाद एसमा भी लाकू किया गया और अब यह बड़ी खबर इस वक्त के हम आपको बता रहे हैं कि अब यह हर्टाल स्थागित हो गई है जो प्रदीश अध्यक्ष है पटवारी संग के उनका कहना है कि जुनिता के समस्यां को देखते हुए हमने यह फैस्ता लिया है और पटवारी संग अब सिये मुपेश बगेल से भी मुलाकात करेगा तो आम जुनिता को सबसे ज़्यादा परिशान होना पड़ रहा था क्योंकि पटवारी से जुड़े हुए सभी कार रिबंद थे हाला कि कुछ जरूर रियायते दी गई थी आम जुनिता को कि वो काम जो पटवारीों की थू होते हैं वो अभी फिलहाल नहीं किये जाएंगे वेतलपिक विवस्थाएं की गई लेकिन उसके बाद अब ये बड़ा पैसा लिया है पटवारी संग के तरफ से राजेश राज हमारे साज उर चुके हैं राजेश एक बड़ी ख़बर पटवारियों के हर्टाल तो स्थगित हो गई है लेकिन अब आगे उनका अगला कदम क्या रहेगा तेकि ये गति रोज खत्म हुआ है क्योंकि वो शुरू से पहले ही से कह रहे थे कि इस मसले पे वो मुक्वंद्री से मिलना चाह रहे है एक बार मुक्वंद्री से मिल करके अपनी बात को रख दे उसके बाद भले ही कोई मांग मानी ना जाए या आश्वासन ना मिले वो अपनी हर्पाल खत्म कर लेंगे दो बार राजेस्व सचीब के साथ उनकी मुलाकात हुई और उसके बाद आज कॉंग्रेस के कुछ निताओं से बात चीप हुई थी कुछ मंत्रियों के संपर्क में भी से पत्वारी संके पदारी कारी और उन्हें एक आश्वासन मिला है कि मुकमंत्री से उनकी मुलाकात कराई जाएगी कॉंग्रेस के संचार विभा के प्रमुख ने भी बात्चीप की थी उसमें और उन सबकी बात्चीप का नतीजे का असर है कि पट्वारी इस बात में टैमात हो गये है कि वो अपनी एक 30 दिन पुरानी एक मेने से जादा उनका हर्ताल हो गया था निशित कालिन हर्ताल का वो उसे वापस आ रहे हैं उन्हें ने नगोशना कर दी है और उन्हें आश्वासन मिला है कि उनकी मुलाकात वकमंत्री से कराई जाएगी और इसी आश्वासन पे उन्हों ने पने स्ट्राइक कॉल अफ की है शुक्रिया पुरी जानकारी के लिए राजिश देखते हैं हम आगे पटवारी संग क्या करते हैं और उस मुलाकात के बाद क्या कोई बीच का रास्ता निकलता है मोरी सरकार के 9 साल की उपलब्धियों को गिनाने के लिए बीजेपी का महा जन संपर्क अभियान जा रही है आपको बताने की मोरी सरकार की उपलब्धियों को जन जन तक पहुँचाने के लिए लगातार केंद्रे नेताओं का दौरा भी हो रहा है आप देश में पेम मोदी की दौरे को लेकर बीजेपी कारेयाले में चल रही समिक्षा बैठक के बात चिकिस्तसिक्षा मंत्री विश्वास सारंग ने बताया है कि पेम मोदी का एतिहास इक स्वागत किया जाएगा इसके साथ ही भोपाल में मोधी जी का रोड शो भी होगा बैटक में प्रदेश अधियक्ष और संगटन महामंत्री ने दौरे को लेकर समिक्षा की बात करें 36 गर भाजपा प्रदेश अधियक्ष और उनसाव की तो विधान सभाथ चनाव की तयारियों की जानकारी देते हुए विधान सभाथ चनाव के लिए भाजपा महा जनसंपर्ग अभियान अभी जारी है और जल्दी भाजपा अपनी गोशना पत्र कमीटी का गठन भी कर देगी जनसंपर्ग अभियान के तहट देश में इंक्यावन बड़ी सभाई होनी है जिसमें से दो सभाई आमेट शाह और जीपी नर्दा की होगी इसके अलावा राजनात सिंग की भी कांकिर में सभाप्रस्तावत है विग्रियमंती नरोतों मिश्वा ने दिगवजे सिंग समेथ कॉंग्रेस के नेताओं पर जम कर हमला बोला नरोतों मिश्वा ने दिग्विजे सिंग के सनातन धर्म पर दिये गए बयान पर और किये गए ट्वीट पर पलटवार किया और कहा कि सनातन का अपमान करना दिग्विजे सिंग के आदत बन चुकी है उन्होंने कमनाथ और प्रियंका से भी सवाल पूचते हुए कहा कि संतों के बारे में दिख्विजे सिंग के बयान का क्या वो समर्थन करते हैं या फिर विरोध पूर्व मंत्री के दार कशिप ने कहा कि देश की आज़ादी में हमारे आदिवासी जनर नीताओं काभी महतपून यूगदान था मद्यप्रदेश कॉंग्रिस दिगवजे सिंग की रिपोर्ट के अधार पर प्रदेश की 600 सीटों पर टिकेट का फैसला करें कि सजिन सिंग वर्मा ने कहा कि कॉंग्रिस में किसी तरह की कोई गुडबाजी या फिर तरातनी नहीं है सजिन सिंग वर्मा ने भुपाल की इतिहास को लेकर कभी मनोज मुंतिशर की टिपणी पर एतराज रताया साज़न सिंग वर्मा ने कहा कि मनोज मुंतिशर बीजेपी की गोध में बैठकर इतिहास और संस्कृती से छेड़ छाड़ करने की कोशिश कर रहे हैं हम नशामुक्ती अभियान की शुर्वात कर रहे हैं हमारा उदेश नशामुक्त समाच बनाना है मिदान सबच चुनाओं को अब सिर्फ पांच महिने का वक्त है और ऐसे में बीजेपी ने जिलों में नेताओं के आपसी मतवेद और नराज़की को दूर करने के लिए दिगजों को मैदान में उतार दिया है मुखे मंतरी शिवरा सिंग चोहान प्रदेश ओद्यक्ष वीडी शर्मा और संगत्थन महा मंतरी इतानंत शर्मा ने खुद मोड़्चा समाला है तीनों दिगज निता सेम हाउस में दो दिन से लगा था प्रदेश के जिलों के कोर ग्रूप से चर्चा कर रहे हैं तीनों के गंगा जमना स्कूल के बाद अब एक और स्कूल अलफला यूनीक नामका स्कूल विवादों में घर गया है जिसको लेकर बालायोग ने जाच के आदेश चारी कर दी है शोहर की नूरी नगर में संचालित स्कूल ने बिना मानेते के ही बाकाईद अपोस्टर और विग्यापन भी जारी किये थे हालाकि इन विग्यापनों और पोस्टरों के सामने आने के बाद अलफला यूनीक स्कूल की जाच के लिए डी इउने एक कमिटी कर्ठित कर दी है और जल्दी इसकी भी रिपोर्ट सामने होगे खबर खरगौन से है जहां भाजपा अलप संक्यक मोचा के राश्ट्री मंत्री ने भाजपा की जीत का दावा किया है राश्ट्री मंत्री साइद इब्राहिम ने कहा कि मत्रप्रदेश में मुसल्मान भाजपा के साथ है क्योंकि केद्र और राजसरकार के विकास यूजनाओं से मुसल्मान काफी प्रभावित है खबर राइपुर से है जो हाँआच मेयर न काउंसल की बैठड बैठड में राइपुर में राज्जीव गान्धी मार्ग होगा और इसके बाद अब जोरदार सियासद भी हो रही है खबर राजधाली भूपाल से जहां कथा वाचक पंडित प्रदीप मिश्रा ने अलग-अलग मुद्दों पर प्रतिक्रे आ दिया हैं उन्हें लव जिहाद रोपने के लिए बेटियों को संस्कार देनी की सला दी वहीं उन्हें हिंदू सादू संतो पर अंधविश्वास की लगाए जा रहे आरोपो पर भी बयान दिया और कहा कि हमारे धर्म की लोग भी हमारे सादू संतो पर अंधविश्वास का आरोप लगाते हैं और इसलिए दूसरे धर्मों के लोग भी उन आरोपों को आगे बढ़ाते हैं हमें पहले संतो कथावाचकों के बात को समझना चाहिए और उसके बाद उन पर आरोप लगाने चाहिए बिलासपर में आज मितानिनों उन्हें से अलग अलग कई कारे कराये जा रहे हैं लेकिन इसके बाद भी उन्हें समय पर राश्री का भुकता नहीं किया जा रहा है और असकारण उन्होंने प्रदर्शन किया एंपे में आप कोरोना काल के केस वापस होंगे ऐसे मामले जो कि लॉकडाउन और लंगन पर दर्ज किये गए थे सतना शहर के नजीराबाट की एक शादी शुदा महिला को फेस्बुक पे दोस्ती करना महिगा पड़किया महिला ने शायरण शेट शेन्शापर एक होचेल में दुशकर्म करने और अशली वीजेओ बना कर ब्लाक मेल करने का आरूप लगाया और अतना ही नहीं महिला ने उसके दूसरे दोस जनैद और तीसरे दोस अर्मान पर भी वीडियो वायर करने की धंकी देले का आरोप लगाया सिटी कोटवाली थाने में अब शुकायत दर्स करवाई गई है वहीं पीरता का कहना है कि आरोपियों ने उससे अब तत ब्लैक मेल कर करीब 4 लाख रुपे वसूले है पन्ना जिले का हीरा जी आई टाग के रूप में भी जाना जाएगा एनमडेसी की ओर से संचालेत एक मात्र मशीन युक्त खदान जी पन्ना जिले में है आपको पता ले कि जिले में उत्पादित हीरे को विशिष्ट पहचान दलाने के लिए कलेक्टर संजय मिश्रा ने प भारतिय विश्विद्याले दुर्ग में एडवांसेज इन मल्टी डिस्प्लिनरी रिसर्च और एप्लिकेशन विश्वय पर दोदिवसी अंतराष्टी संगूष्टी का आयोजन की शुरुवात गुरुवार से हुई है और अंतराष्टी संगूष्टी के कुल चार अमिसी की शोधार्ति और चौथे प्रभा में कंप्यूटर विज्ञान की शोधार्ति अपने शोध पत्र प्रस्तुत करेंगे इस आयोजन में 240 शोध पत्र जपान सूडान चीन आदी देशों के अलावा भारत के अलग-अलग राज्यों से प्राप्त हुए हैं तंगोष् अप्रोच करके और सच करेंगे इस आपने शोध प्रचार्व सारूथ अच्छे से होगा और इसमें जो बच्चे जो आज पीच्डी का डिगरी लेने के लिए जो रिसर्च करते हैं उसमें सभी को इसका लाव नहीं लेगा और खबर सूपर साइकलों के मद्र प्रदेश में भी वेपर जॉय तूफान के लिए अलर्ट जारी कर दिया गया है मौसर वभात में गौल्य चंबल जोन में भारी बारिश के लिए यलो अलर्ट जारी किया है हलाकि मद्र प्रदेश में गुजरात की तरह तूफान का असर नजर नहीं आएगा मगर आज देर राट शुकरवार तक वेपर जॉय का समान असर यहाँ पर जरूर नजर आएगा आपको बता दे कि तूफान थमने के बाद ही मद्र प्रदेश में मौनसून की दस दखोगी और इसे के सानत NPCG 2020 में आज के लिए इतना है देशो दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए आप देखते रहे हैं ABC24 नमस्कार